अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज की रेसिपी है बहुत ही स्पेशल, ये है Italian frozen dessert mango semifreddo. इसका टेक्सचर और टेस्ट जो है थोड़ा थोड़ा मूस की तरह और कुछ कुछ आइसक्रीम की तरह है। आप इसको ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। और इसमें जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ हुए हैं वो आइसक्रीम से थोड़े से डिफरेंट हैं। गर्मियों के सीज़न के लिए परफेक्ट रेसिपी है और इसमें हमने मैंगो यूज़ किया है। आजकल मैंगो का सीज़न है, उसको इस्तेमाल में आप लाते हुए इस डिज़र्ट में यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंगो पल्प हमें चाहिए। मैंगो मैंने दो बड़े साइज़ के लिए थे, उसको छील के उसका पल्प निकाल के उसको मैंने ब्लेंड कर दिया था अच्छी तरह से, उसकी प्योरी बन गई। और इसको मैं एक सॉस पैन में डाल रही हूँ। इसके साथ ही इसमें वन फोर्थ कप शुगर डालेंगे और वन फोर्थ कप पानी। इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से हमने मिक्स कर देना है। फ्लेम हमने ऑन कर दी है और शुगर मिक्स होने तक इसको हम थोड़ा सा पकाएंगे। बॉयल आने लगा है। अब इसमें कॉर्नफ्लावर थोड़ा सा ऐड करेंगे। वन एंड हाफ टी स्पून मैंने लिया है, थोड़े से पानी में मिक्स किया है और इसको हम इसमें डाल के फ़ौरन से मिक्स करेंगे ताकि लम्प्स ना बने और इसमें थोड़ी सी थिकनेस आ जाएगी, बहुत अच्छा टेक्सचर और शाइन आ जाएगी। इसी सॉस को हम ऊपर गार्निशिंग में यूज़ करेंगे और इसके अंदर भी यूज़ करेंगे। इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं साइड पे और हम अपनी करते हैं दूसरी प्रिपरेशन। यहाँ पे मैंने फुल फैट क्रीम के दो पैकेट लिए हैं, फोर हंड्रेड ग्राम्स होंगे, ठीक है। आप इसकी जगह हैवी क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। इनको हमने एक बोल में डाल देना है और अच्छे से हमने इसको बीट करना है। क्रीम को मैंने चिल कर दिया था। आप इसको फ्रिज में ओवरनाइट रख सकते हैं या फिर फ्रीज़र में आधे घंटे के लिए रख दें। और आपका प्याला भी ठंडा होना चाहिए, आप जो इसमें बीटर यूज़ कर रहे हैं वो भी ठंडा होना चाहिए और इसको अच्छे से बीट करें यहाँ तक कि इसकी सॉफ्ट पीक्स फॉर्म हो जाएं। मुझे कुछ क्वेरीज आती हैं कि हमारी क्रीम अच्छे से बीट नहीं होती, तो वो क्या करें कि आप स्टील का प्याला लें, उसमें आप क्रीम डालें और एक बड़ा सा बर्तन लें जिसके अंदर वो स्टील का प्याला आ जाए। उस बड़े से बर्तन में आपने आइस क्यूब्स रखने हैं और उसके ऊपर आप स्टील का प्याला रख के उसको बीट करेंगे अच्छे से, तो क्रीम बहुत अच्छी बीट होती है। ये देखिए सॉफ्ट पीक्स बन गई हैं, इसको हम यूज़ करेंगे और इसको भी साइड पे फ्रिज में रख देते हैं। अब मैं करूँगी दूसरी प्रिपरेशन। तीन मैंने अंडों की जर्दी ली है, एक पूरा अंडा लिया है और उसमें हम डालेंगे थ्री फोर्थ कप पिसी हुई चीनी, ठीक है। तो ये चार अंडे हो गए, तीन जर्दियाँ हो गई, एक फुल अंडा और उसमें हमने चीनी डाल दी। इन तीनों चीज़ों में हम मैंगो एसेंस डालेंगे हाफ टी स्पून और इसको हम थोड़ा सा मिक्स कर देंगे।
ठीक है, अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है, इसको हम थोड़ा सा पकाएंगे। किस तरह से पकाएंगे, इसको हम रखेंगे स्टीमर पे। मैंने एक बर्तन में पानी रखा है बॉईल होने के लिए। इसके ऊपर मैंने इस तरह की छलनी रख दी है ताकि इसमें से स्टीम निकले और इसके ऊपर मैं रखूँगी अपना प्याला जिसमें अंडा और चीनी मिक्स है और इसको हम बीट करेंगे। पानी की जो स्टीम है वो इसको टच होनी चाहिए। अगर आप बीच में छलनी नहीं भी रखते तो आप बर्तन ऐसा लीजिएगा कि पानी टच ना हो बर्तन से, सिर्फ उसकी स्टीम लगे ऊपर। और इसको हम स्लो स्पीड पे बीट करते रहेंगे यहाँ तक कि एक क्रीमी सा मिक्सचर बन जाए और थोड़ी सी इसमें थिकनेस आ जाए। और आपने बीटर को छोड़ना नहीं है, मुसलसल आपने बीट करते रहना है, वरना अंडा पक जाएगा ज़्यादा और वो उसमें गुठलियाँ बन सकती हैं। और ये देखें हमारा मिक्सचर बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसमें थोड़ी सी थिकनेस भी आ गई है और स्पून की बैक को इसने अच्छे से कोट भी कर दिया है। और ये आप कंसिस्टेंसी चेक कर लें। इसको हम हटा देते हैं और ये जल्दी से ठंडा हो जाता है। इसकी आप कंसिस्टेंसी देखें, अब और थिक होने लगा है। तो इसमें हम थोड़ी सी क्रीम ऐड कर देते हैं जो हमने बीट की थी, बस थोड़ी सी डालेंगे और इसको हम मिक्स करेंगे ताकि इसका टेम्परेचर थोड़ा सा कम हो जाए। हल्के हाथों से हमने फोल्ड करना है। और अब इस मिक्सचर को हम अपनी बीट की हुई जो बची हुई क्रीम है उसमें डाल देंगे और इसको हमने लाइटली फोल्ड करना है। आपने इसको बीट नहीं करना वरना इसका वॉल्यूम कम हो जाएगा। जस्ट इसी तरह से हमने हल्के हाथों से फोल्ड करना है। आप इसमें दूसरे फ्लेवर्स ऐड कर सकते हैं। मैंगो की जगह आप स्ट्रॉबेरीज डाल सकते हैं, कोई भी सीजनल फ्रूट आप डाल सकते हैं, तो उस फ्लेवर के हिसाब से semifreddo तैयार हो जाएगा। हमारे semifreddo मिक्सचर तैयार है। इसको हम अब निकालेंगे मोल्ड में। यहाँ पे मैंने रेक्टेंगुलर लोफ टिन लिया है, इस पर मैंने प्लास्टिक लगा दी है ताकि ये बाद में निकालना आसान हो जाए। इसमें हम हाफ मिक्सचर पहले पोर करेंगे। ठीक है, ये हाफ मिक्सचर मैंने डाल दिया है, हाफ हम बाद में डालेंगे। और जो हमने मैंगो प्योरी बनाई थी, जो सॉस बनाई थी, वो हम थोड़ी सी इसमें ऐड करेंगे और थोड़ी सी हम बचा देंगे जो बाद में हम ऊपर से डेकोरेट करने के लिए यूज़ करेंगे। ठीक है, एक लेयर सी हमने लगा दी है मैंगो सॉस की। और अब बाकी का जो हमारा semifreddo मिक्सचर है वो इसके ऊपर डाल देंगे।
और इसको अच्छी तरह से स्प्रेड कर देते हैं। थोड़ा सा मैं इसको टैप करूँगी ताकि जो एयर बबल्स हैं वो सारे ख़त्म हो जाएं। अब इस तरह की आप बारबेक्यू स्टिक ले लें या फिर आप फोर्क ले लें, स्पून की बैक साइड ले सकते हैं। इससे हम अंदर स्वर्ल करेंगे ताकि एक अच्छा सा डिज़ाइन बन जाए। ठीक है, ये एक अंदर से बहुत ही अच्छा डिज़ाइन आ जाएगा जब हम इसको कट करेंगे। और इसके ऊपर हम क्लिंग रैप लगा देते हैं ताकि ऊपर से क्रिस्टलाइजेशन ना हो और इसको अच्छी तरह से रैप करके हम इसको फ्रीज़ कर देंगे। इसको हम फ्रीज़ करेंगे, प्रेफरेबली ओवरनाइट कर दें या फिर अगर आपको जल्दी है तो 10 से बारह घंटे तक आप इसको एटलीस्ट फ्रीज़ करें। अच्छे से फ्रीज़ हो जाएगा, उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो ये मैंने अब निकाला है नेक्स्ट डे और चेक करते हैं कि कैसा बना है हमारा semifreddo. ऊपर से हम प्लास्टिक हटा देते हैं और इसको फ्लिप करके सर्व करेंगे। बहुत ही इजीली निकल आया है। ये प्लास्टिक इसकी हटा देते हैं। अब ओवरनाइट फ्रीज़ करने का फ़ायदा ये हुआ कि बहुत अच्छे तरीके से फ्रीज़ हुआ है। और मैंगो सॉस जो हमने बनाई थी बाकी की बची हुई इसके ऊपर हम डाल देते हैं और इसको स्प्रेड कर देते हैं स्पून की मदद से। अब आप इसको एज इट इज़ सर्व कर सकते हैं या फिर मैं इसको और डेकोरेट करना चाहती हूँ तो मैंने मैंगो के स्कूप्स किए हैं, छोटे छोटे बॉल्स निकाले हैं, उसको मैं इसके ऊपर रख के इसको डेकोरेट करूँगी। और ये हमारा बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत मज़ेदार mango semifreddo तैयार है। इसका टेस्ट कुछ कुछ मूस की तरह होता है और कुछ जो है आइसक्रीम की तरह, तो बहुत ही एक यूनिक टेस्ट है। आइसक्रीम से बहुत बेहतर चीज़ है। आइसक्रीम भी आप ज़रूर बना के खाएं घर में। उसकी अगर आपको रेसिपी चाहिए तो आप ऊपर लिंक से चेक कर सकते हैं। और ये चीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत पसंद आने वाली चीज़ है। आप इसको दावतों में सर्व कर सकते हैं या फिर अपने घर वालों के लिए बनाइए। मैंने ये बनाया था, ये दो दिन के अंदर अंदर ख़त्म हो गया। ट्रस्ट मी, बहुत ही मज़े का फ्लेवर है इसका और ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और कोई रिक्वेस्ट है आपकी रेसिपी से रिलेटेड तो मुझे ज़रूर फीडबैक में बताइएगा आपको कौन कौन सी रेसिपीज़ चाहिए। और आ, मेरे चैनल पे आप नए हैं तो ज़रूर SUBSCRIBE कीजिएगा और बाकी वीडियोस आप यहाँ से लिंक से चेक कर सकते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से चेक कर सकते हैं। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।